Hello friends, welcome back to another amazing video. और आज मेरे सामने खड़ी है एक हॉट ब्यूटी और रेड कलर में आपको जो है प्रॉपर प्रोडक्ट मिल जाता है। टाटा के पास जो क्रेटा का कंपटीशन था या फिर सेल्टॉस का कंपटीशन था वो प्रोडक्ट नहीं थे, यानी कि मिड साइज़ एसयूवीज़ नहीं थी इनके पास। अब जो है इन्होंने मिड साइज़ एसयूवी निकाल दी है कॉम्पीट करने के साथ hyundai के क्रेटा के साथ और किया के सेल्टॉस के साथ। अब इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव था जो गाड़ी निकालने का टाटा का, कि इनके पास कोई भी मिड साइज़ एसयूवी थी ही नहीं। अब इनकी नेक्सॉन थी वो मिड साइज़ एसयूवी से थोड़ी सी छोटी थी, जिसको हम कॉम्पैक्ट एसयूवी बोलते हैं, और इनके पास माइक्रो एसयूवी भी है और इनके पास फुल साइज़ एसयूवी भी है। तो इनके पास जो मिड साइज़ वाली जो जितने भी कस्टमर थे वो टाटा पे जा ही नहीं पा रहे थे, तो इस वजह से जो है ये मिड साइज़ एसयूवी लॉन्च कर रहे हैं। अभी मैं खड़ा हूँ भारत मोबिलिटी एक्सपो 2024 प्रगति मैदान में, जहाँ इस गाड़ी को जो है शो केस किया जा रहा है। अब गाड़ी की जो प्राइसिंग बताई जा रही है दस लाख पचास हज़ार रुपये से स्टार्ट होगी एक्स शोरूम इसके बेस वेरिएंट की। अब जो इंजन स्पेसिफिकेशंस है तो 1.5 लीटर का आपको मिलेगा और कहीं ना कहीं टर्बो इंजन भी इसके अंदर आपको मिलेगा। अब जो पावर फिगर्स बताई जा रही है, जो पावर ये निकाल के देगा अराउंड एक सौ तेरह पॉइंट बयालीस बी एच पी निकाल के देगा। जो टॉर्क बताई जा रही है 260 एन एम का टॉर्क आपको निकाल के देगा। अब बताया तो ये जा रहा है कि मैनुअल ट्रांसमिशन में आएगा और ऑटोमेटिक दोनों में जो है आएगा। बेसिकली जो स्पेक्स हैं अभी तक तो ये बता रहे हैं कि मैनुअल में आएगा, बाकी ऑटोमेटिक भी आपको मिलेगा और फ्रंट व्हील ड्राइव आपको मिलेगा, टू व्हील ड्राइव आपको मिल जाएगा। फ्यूल टाइप जो है इसके अंदर petrol ही ऑफर किया जाएगा जहां तक पता चल रहा है, क्योंकि डीजल का इसके अंदर ऑप्शन नहीं आएगा। और डीजल का जितना भी जो ऑप्शंस थे ना, लोग अभी मतलब बंद करना चाह रहे हैं, जो हमारे गवर्नमेंट है अभी ज़्यादा पॉल्यूशन की वजह से। अब अगर आप देखोगे तो इसके अंदर 4 सिलेंडर आ जाएगा। अब हम इतनी ज़्यादा शिकायत थी टाटा से कि भाई ये 4 सिलेंडर नहीं देते हैं, 3 सिलेंडर देते हैं। इनकी जो नेक्सॉन आती है वो भी जो है 3 सिलेंडर के साथ आती है, और 3 सिलेंडर में कहीं ना कहीं गाड़ी की जो माइलेज होती है, कहीं ना कहीं जो गाड़ी की इंजन नॉइस होती है वो बढ़ सी जाती है। बेसिकली अगर आप माइलेज की बात करते हैं तो वो घट जाएगी और जो इनकी इंजन नॉइस होती है वो बढ़ जाती है। तो इस वजह से जो है 4 सिलेंडर होना नेसेसरी हो जाता है एक गाड़ी के लिए। बाकी अगर आप देखोगे तो बूट स्पेस बताई जा रही है 422 लीटर के आसपास की, तो कहीं ना कहीं वो भी काफ़ी अच्छी है। फीचर्स वगैरह की बात करते हैं तो फीचर्स वगैरह में फुल्ली लोडेड आपको गाड़ी मिलती है। अब जैसे कि 4 डिस्क आपको मिल जाते हैं, पैनोरामिक सनरूफ आपको मिल जाती है, 360 कैमरा आपको मिल जाता है, इंटीरियर आपको फुल।
वो भी काफ़ी अपडेटेड मिलेगा। अब कहीं ना कहीं जो गाड़ियाँ हैं टाटा की बहुत ही ज़्यादा रिलायबल होती जा रही है इंजन के मामले में भी, और जो शेप वगैरह है इनकी गाड़ी काफ़ी अच्छी लग रही है। अब इस गाड़ी को जो है कंपैरिजन किया जा रहा है Lamborghini Urus के तरह, क्योंकि जो इसकी बैक प्रोफाइल है बिल्कुल ही Lamborghini Urus के तरह लगती है और कहीं ना कहीं मैं भी इस बात को जो है एग्री करता हूँ। बाकी इसका जो डिज़ाइन है कूपे स्टाइल डिज़ाइन दिया हुआ है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी लगती है ये। और कहीं ना कहीं अगर आप इसको आगे से देखते हैं तो कहीं ना कहीं आगे से ये जो है सफारी और हैरियर की तरह लगती है देखने में। और लाइट्स वगैरह काफ़ी ज़्यादा जो है सिमिलर रखी गई है, जैसे कि कनेक्टेड लाइट, डायनेमिक लाइट्स वगैरह। कलर ऑप्शन अभी रेड में ही दिखाया गया है इस गाड़ी का। और अगर आप देखेंगे तो ओ आर वी एम्स वगैरह जो है आपको सेम एज इट इज़ ही मिलते हैं जो हैरियर सफारी में आपको मिलेंगे। काफ़ी शानदार लग रही है। और वहीं अगर आप इसका फ्रंट देखते हैं तो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है। कनेक्टेड लाइट्स का जो ट्रेंड है ना, अब टाटा और भी ज़्यादा बढ़ा रहा है और टाटा की जितनी भी डिज़ाइन लैंग्वेज है ज़्यादातर कनेक्टेड लाइट्स के साथ ही आ रहे हैं और लोगों को वो बहुत ही ज़्यादा पसंद भी आ रहे हैं। और इसकी जो पूरे ही जो प्रोडक्ट है ना काफ़ी अमेजिंग है। अब अगर आप व्हील्स वगैरह भी देखते हैं तो व्हील्स भी काफ़ी बड़े दिए हुए हैं। कहीं ना कहीं जो पूरा ही प्रोडक्ट है काफ़ी अमेजिंग मिलता है। अब जो इसके डोर हैंडल है, डोर हैंडल चारों पे जो है रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है, जो एक लग्जरी फीचर है, लग्जरी गाड़ियों में ही जो है ऑफर किया जाता है। काफ़ी अमेजिंग है। बाकी पैनारोमिक सनरूफ, हर एक चीज़ जो इस गाड़ी के अंदर आपको कहीं ना कहीं मिल जाती है। और 10 लाख के प्राइस पॉइंट पे काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्रोडक्ट रहने वाला है। अगर आप 10 लाख में कंपैरिजन करते हैं किसी और प्रोडक्ट का तो कुछ इस तरीके का लुक आपको किसी और ब्रांड में मिलेगा नहीं। अब जैसा कि इंटीरियर आपको दिख पा रहा होगा, कुछ इस टाइप का इंटीरियर इसके अंदर मिल जाएगा। तो इंटीरियर काफ़ी हद तक जो नेक्सॉन है और जो इनकी गाड़ी जैसे कि आती है, जो हैरियर आती है, जो सफारी आती है, कुछ उसी तरीके की जो है लुक्स इसके अंदर मिलती है। अब जो ये प्रोडक्ट आप सामने देख पा रहे हैं बिल्कुल ही फाइनल प्रोडक्ट है, क्योंकि जितने भी एग्जॉस्ट वगैरह है, जितनी भी पाइपिंग वगैरह है, वो सारी इसके नीचे आपको दिख पा रही होगी। तो इस वजह से हम जो है इसको डिसाइड कर सकते हैं कि ये बिल्कुल ही फाइनल प्रोडक्ट आपको मिल जाता है। डायमेंशंस की अगर आप बात करते हैं तो 4308 एम एम की इसके अंदर लेंथ मिल जाती है, जो कहीं ना कहीं क्रेटा सेल्टॉस से थोड़ी कम आपको मिलेगी। वहीं अगर आप चौड़ाई की बात करते हैं 1810, यानी कि चौड़ाई क्रेटा सेल्टॉस से भी ज़्यादा है। मतलब अगर आप बात करते हैं हम तो मतलब फॉर्च्यूनर जितना इसके जो है जो चौड़ाई है इसके अंदर आपको मिल जाएगी। और अगर आप बात करते हैं हाइट की तो 1630 एम एम की इसके अंदर जो है हाइट मिल जाती है। व्हील बेस की बात करते हैं 2560 एम एम की इसके अंदर जो व्हील बेस मिल जाता है। व्हील बेस काफ़ी कमाल का है, गाड़ी के अंदर स्पेस भी काफ़ी कमाल का आपको मिलने वाला है। चाहे आप लेग स्पेस की बात करते हैं, चाहे आप नी रूम वगैरह जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें काफ़ी कमाल मिलती है। अभी जब फाइनल प्रोडक्ट आएगा, कंपनी लॉन्च करेगी, शोरूम्स पे आएंगे, तब मैं आपको फुल्ली एक डिटेल रिव्यू जो है आपके साथ जो है शेयर करूंगा और इस गाड़ी के बारे में बताऊंगा कि ये गाड़ी ऑफर क्या कर देती है। लास्ट टाइम ऑटो एक्सपो हुआ था ग्रेटर नोएडा में, वहाँ इसको शोकेस किया गया था और सबसे पहले वहीं दिखाया गया था। अब जब भारत एक्सपो आ गया है 2024 वाला प्रगति मैदान में जो हो रहा है, उधर ये जो है आपको शोकेस मिलेगी।
तो कहीं ना कहीं भारत एक्सपो की जो ये शोभा बढ़ा रहा है और भारत एक्सपो की जो एक बेसिकली जो इंडियन ब्रांड है, इंडियन ब्रांड इंडियन इवेंट्स में जो है पार्टिसिपेट कर रहा है, तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें जो है काफ़ी ज़्यादा एक अच्छी चीज़ हो जाती है और कहीं ना कहीं जो है हमें इस चीज़ को सपोर्ट करना चाहिए। तो काफ़ी सही है। बाकी इंजन स्पेसिफिकेशंस भी काफ़ी अच्छे खासे मिल जाते हैं। अब मैं ज़्यादा इंप्रेस हूँ इनके जो फोर सिलेंडर आने वाला है और कहीं ना कहीं आप भी बहुत ही ज़्यादा इंप्रेस रहेंगे जब इसके अंदर फोर सिलेंडर आ जाएगा। और फोर सिलेंडर का काफ़ी ज़्यादा एक हेल्पफुल रहता है जब भी आप ड्राइविंग करते हैं, क्योंकि फोर सिलेंडर ऐसा रहता है क्योंकि थ्री सिलेंडर में ना गाड़ी को ज़्यादा जोर लगाना पड़ता है। अगर आप बात करते हैं गाड़ी अगर आप ड्राइव करेंगे और एसी के साथ ड्राइव करेंगे और सिटी में ड्राइव करेंगे तो वहाँ कहीं ना कहीं पता चलता है कि फोर सिलेंडर गाड़ी में होना चाहिए, क्योंकि वाइब्रेशन और जो नॉइस है फोर सिलेंडर के अंदर नहीं आती है उतनी जितना थ्री सिलेंडर के अंदर आता है। बाकी गाड़ी काफ़ी अच्छी है और बैक प्रोफाइल आप देख सकते हैं कितनी कमाल की आपको मिल जाएगी। बाकी मिलते हैं एक नई अमेजिंग वीडियो के साथ। आपको वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना, अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो comment करना। बाकी मिलते हैं एक नई अमेजिंग वीडियो के साथ। Thank for watching this video.